उतरप्रदेश विशेश की शुरुवात करेंगे लखनों की खबर के साथ आम बजट पार असीब योग्या दितिनात निकाए कि बजट में सभी वर्गों का ख्याल रखा गया है किसान, मर्द्य वर्ग, घरीब, महिलाव को इसमें पूरी तरीके से उनका ख्याल रख करके इस बजट को तयार किया गया है, सियम योग्या दितिनात ने बजट की तारीफ की है संसद में केंद्र सरकार काज का बजट माने बित्त मंत्री जी ने प्रस्तुत किया है मैं सबसे पहले इसका स्वागत करता हूं करोना कालखंड में जब दुनिया की तमाम अर्थ विवस्थाएं पूरी तरह प्रभावित हुई हैं उन इस्तितियों में भारत के 135 करोड जन्ता की अफिक्साओं और आकांसाओं को ध्यान में रख करके एक विकासोनमुक और व्यावारिक बजट प्रस्तुत करने के लिए मैं अधनी प्रधान मंत्री जी का और मानिय बित्त मंत्री जी का हिर्दे से अविनंदन करता हूं वास्तों में बजट सर्वसमाविसी, सर्वकल्यानकारी और समाज के प्रतेक तबके के हितों को संबर्धन करने वाला बजट है इस बजट में किसानों के लिए, नौज़मानों के लिए, महलाओं के लिए, गरीबों के लिए, और समाज के प्रतेक तबके के लिए जहां बहुत कुछ प्रावधान किया गया है, वहें साथे साथ, बजट देश के इंफ्रस्ट्रक्चर डेवलमेंट के लिए भी चाइवा, राजमार्गों के छमता को विस्तार देने का हो, रेलवे इंफ्रस्ट्रक्चर को एक नई गति देने का हो, उर्जा छेत्र में ब्यापक प्रिवर्तन लाने के सामें के जा रहे है नए प्रियासों के ओर पुरिदेश का ध्याना कर्शित करता हो, इंफ्रस्ट्रक्चर पर भी ध्यान देने का जो प्रियास हुआ है, और स्वास्त्य के छेत्र में तो आमूल्चूल प्रिवर्तन करने के लिए, राश्टिय रोग, नियंतर की दिस्से, जिस प्रकार की कारयोशना बनाए गई है, यहाँ सभी अविनंदनी है, संसद में, प्रधान मंत्री जी को इसके लिए बदाई देता हूं, धन्यबाद करता हूं, आपके माध्यम से आज का बजट देख करके ऐसा लगता है, कि गाउं में बैठा हुआ किसान, सहरों में रहने वाला नौजवान, हमारी महिलाएं और गाउं गरीब उनके सब का इसमें जिस तरीके से समाबेस करते हुए कि इतिहासिक बज़र प्रस्तूत किया गया है जिसके करण से जो आत्मिनिर भर भारत की बात मानी प्रधान मंत्री जिने किया था निश्ची तरुष से हम उस सपने को साकार करेंगा और सभी सेटियों में चतूर्दिक बभारत का विकास होगा और निश्ची तुरुसे हम उस लक्ष को प्राप्त करेंगे जिसके लिए बज़र प्रस्तुत किया गया है लेकिन वैपारी वर्ग बहुत निराशने तरहा है वैपारी वर्ग का कहना है कि करोना काल के बाद जिस तरीके से मार्केट बैट गया था बाजार बैट गया तो उसको भी बहुत सारा लाब होगा तो बज़ट में किसी को छोड़ा नहीं गया है बहुत ही अच्छा बज़ट बनाये गया उस बज़ट के माद्य हमचे हर किसी को लाब मिलने वाला है आम जनतक ले और हमारी आधियाबादी महिलाओं के लिए इस बज़ट में कुछ खास लेकिन ऐसा नज़र नहीं है देखें अब तक कि जितने बज़ट रहे सम महिलाओं को समर्पित रहे हैं आपकी बार भी बज़ट में जितने प्रावधान किये गए अभी जब एक एक सेंडी करके आएगा तो आपको पता चलेगा कि महिलाओं के लिए ये बज़ट बनाएगा ऐसा प्रतीत होगा आपको ज्यादा गेहूं के खरिजारी हुई है ऐसा कहना है शाही का तो प्रुष्य मंत्री सूर्य प्रताफ शाही ने ये तमाम बाते कहिए आम बज़ट को ले करके कि MSP पर पिछली सरकारों के मुकाबले इस बार की जो खरीद फरोख्त रही है वो अधिक मात्रा में की गई है देखे आम आदमी को रहात देने वाला बज़ट है और इसके माध्यम से जो बेसिक आउशक्ते हैं थी स्वास्त और शिक्षा की उसके उपर विशेश से बल दि स्वास्तित की गई है देश को रूना महामारी के चुनोतियों से का सामना कर रहा था और उसको आने वाले भविश्य के भीतर हमारी स्वास से सुबिधायें बेहतर रहें इसके लिए बड़े मात्रा में वहां उसमें धंदासी की व्योस्ता की गई है इसी तरीके से जो नई सिक्षा के दर्ष्टी से वह एक बहुत बड़ी दोस्ता की गई है इसी तरीके से रिसर्च पर पचास जार करो रूपए की व्योस्ता की गई है जिसके माध्यम से नवीन सोधों के कारिक्रम चलाये जा सकेंगे इंफ्रा इस्ट्रक्शर को बढ़ाये जाने के लिए पांच लाग करो रूपए से उपर का उसमें प्रवंध हुआ है जिसके माध्यम से तेज गती से विकास के कारिक्रम चल सकेंगे और लोगों को रोजगार उप्लब दो सकेगा देखे आम आदमी को रहात देने वाला बज़ए लगनों के खबर आपको बता रहें इस साल सब्चा अधिक मात्रा में पिछले मुकाबलों के जो पिछले वक्त में जो सरकारे रही है उनके मुकाबले इस बार की सरकार में MSP पर जादा खरीद फरोफ्त की गई है ज़ादा खरीदारी को लेकर के यहां कहा गया और इस साल सबसे ज़ादा गेहु की खरीदारी कुई है तो कृष्टी मंत्री सूर्य प्रिताब शाही ने आम बज़ट को लेकर के कहा है कि इस बार हर साल के मुकाबले गेहु की खरीद फरोफ्त अधिक मात्रा में की गई है की है और साथ ही ये भी कहा है कि स्वास्तों सिक्षा पर बजट में बल दिया गया है तो खुश्री मंत्री है सूर्य प्रिताब शाही उनके बयान आपको बता रहें तो बजट को लेकर केंद्रिय मंत्री राजिंद्र प्रताब सिंग ने भी क्या कुछ का है आपको वो भी सुनवाएंगे के लिए बहुत बड़ा देन हमारी वित्य मंत्री निर्मला सीता रवन ने आज बजट पेश किया और उसी की मद्य नज़र तमाम लोगों से हम लगातार चर्चा कर रहे हैं और इस वक्त हमारे साथ राजिंद्र प्रताब सिंग जी मोति सिंग जी यहां पर मौजूद है ग देखिए आज का बजट मेरा भी लंबा राजनेतिक जीवन है और सभी सरकारों में हर वर्ष मजट प्रस्तुत किया जाते हैं मोदी जी के नेत्रित के बाद जितने बजट आये हैं अपने आप में बहुत अच्छे थे और लोक कल्यान कारी थे लेकिन इस बार के बजट में जो सबसे बड़ा काम हुआ आज जिनकी साया में हमारे परिवार हैं हमारे जो नौजवान हैं 75 वर्ष से अधिक आयू के अपने बुज़र्ग को इतना बड़ा सम्मा किसी ने सोचा नहीं था कुने आई टी आर को भढ़ने की जरूरत नहीं यह बहुत बड़ा काम हुआ है 17 परसेंट ग्रामीड खेत्र के विकास के लिए बजट का एलोकेशन है जो बहुत बड़ा हिस्ता है और बहुत दिनों के बाद पहली बार इतना इतनी धनराश एलोकेट की गई है ग्रामीड खेत्रों के विकास के लिए अचा यह बजट स्रेस्ट भी है सशक्त भी है और आत्म निर्भर भारत की की बुनियाद की और बढ़ता हुआ बजट है और मैं तो मानता हूं कि उसकी बुनियाद बनेगा और जीवन की जो बुनियादी जरूरतें आदमी सोचता है और को लेकर विकास से जुड़े जितन भी छेत रहें उस पर आज का के बजट की नजर दिखती है उद्योक के छेतर में सिक्षा के छेतर में विज्ञान के छेतर में क्रशी के छेतर में जनस्वास्त के छेतर में चिकिस्टा के छेतर में बहुत ही अभूत पूरों निर्णे लिए हैं और उसे इस बजट ने बल जाई वेक्त करता हूँ पूदी सरकार के इस बजट ने एक बार फिर देश के कमजोर, मध्यमवर्ग, खेती करने वाले किसानों, बेरोजगार, नौजवानों, छोटे उद्धोपतियों को निरास किया है। इस बजट में देश के अर्थव्योस्ता कैसे ठीक होगी, कोई रास्ता नहीं, क्रसी पर क्या काम करेंगे, कोई रास्ता नहीं है, रोजगार कैसे देंगे, रेल स्टेट को दबारा कैसे इस्थापित करेंगे, इस पर कोई फोकस नहीं किया गया है। देश में बची कुछ चीजे बिजली, सड़क, एरपोर्ट कैसे बेच सकते हैं बेचने का जरूर प्रस्ताव है ये बजट देश की 90 फिजदी आबादी को निरास करने वाला बजट है केवल 10 फिजदी लोगों के लिए काम किया गया है बजट में इससे खराब कोई बजट नहीं हो सकता पुराने बजट की तरह ये बजट है केवल कवर बदला है पन्ने वही है तो आम बजट आज पेश किया गयो और ऐसे में कानपूर के जो व्यापारी वर्ग है उनमें भी खासा निराशा देखने को मिली है तो कानपूर के व्यापारी वर्ग के बीच भी इस बजट से खास खुशन अज़र नहीं आ रहे है उनका यही कहना है कि अब भी इस बजट में काफी सुधार की सम्भावना जताई जा सकती संभावना थी कि इस बजट से उमीदे तो बहुत लगाई गई थी लेकिन व्यापारी के तौर पर ये कहा गया कि ये जो बजट तयार किया गया है और व्यापारी वर्ग के जो लोग बताए जा रहे वो इस बजट से बहुत नाराज में ज़रा रहे हैं सरकार के बजट में करोना काल के बाद में मसमी उद्यमी हम लोगों ने काफी कुछ उमीदे लगा रखी थी लेकिन इस उमीद पर ये बजट एकदम भी खरा नहीं उतरा हम लोगों को घोरने रासा हुई हम लोग कहीं कहीं उमीद रखे थे कि हैं करोना काल में भी ज्येस्ट डी का का लेक्शन रिकॉर्ड तोड वहách उसके बावजूद भी किसी भी तरह के टेक्स में नहीं तो इंडस्री को रिलीफ मिला है नहीं जन्मानस को मिला है इसको मिला है यह घोरी ही निरासा जनक बजट रहा FDI का benefit MSME sector को तो मिलना नहीं है वो बड़ी industries को मिलना है तो इसमें MSME sector के लिए ये budget में कोई भी प्रावधान नहीं है ये कह सकता है अगर कहा जाए तो इस budget को आप कितने नमबर देगे सरकार किस बजट में MSME sector के हिसाब से देखा जाए तो 2003 नमबर वह ऐसे देखा जाए तो infrastructure के मामले में इन्होंने काफी कुछ funding announce करी है लेकिन उस infrastructure का benefit धरातल पर आते आते दोर से तीन साल लगेंगे उसका benefit तभी पासन हो पाएगा कोविट के बाद जैसे lockdown हुआ, labor का पलायन हुआ, demand में कमी आई, funding की problem आई, bank में NPA हुए accounts उसमें सरकार की और से कहीं पर कोई रहात नहीं दी गई, हमारी मांग थी कि कम से कम कोविट के बाद industries को NPA के लिए कम से कम 6 महीने का time देना चाहिए, अगर 6 महीने तक account ठीक नहीं होता है उसके बाद ही उसको NPA गोसित किया जाना चाहिए, आसान कर्ज की विवस्था करनी चाहिए, इससे उद्वग पनप सके वापस से सरकार का बहुत पुराना नारत था, मेक इन इंडिया, उसके बारे में सरकार ने कुछ एक शब्द भी नहीं बोला बजट में मेक इन इंडिया का मेन कॉंसेट जो था, वो MSME से था, उसमें कहीं कुछ प्राप्ती नहीं हुई लेबर लॉज में जो राहत की उम्मीद थी, वो उसके वार में सकार कोई बात कभी करती ही नहीं है इंडिस्ट्री को इन दो-तीन चीजों पर कच्छे माल में जिस तरह की अबुत पूर तेजी आई है पिछले दो मेने में इसी के कारण सही मायने में गद दिखा जा तो जिस तरह की उपर बढ़ रहा है इसलिए इंडिस्ट्री समस्या से जूज रही है तो आम बजट को लेकर के घरेलू महिलाओं का क्या कुछ कहना है और इसी पर चर्चा की और बाचीत की है इन घरेलू महिलाओं से वरिष्ट संग्वादा था चंचल दूबे ने आपको वो भी दिखाते वित मंत्री निर्मला सीता रमाट द्वारा आज जो बजट पेश किया गया है उस बजट पर आज न्यूज वन इंडिया इटावा जनपत की कुछ घरेलू महिलाओं के साथ में चाय पर चर्चा करेगा आज बजट पर न्यूज वन इंडिया से खास बातशीत करेंगी आज जो वित मंत्री द्वारा आज जो बजट पेश किया गया है मैम उस पर आपका क्या कहना है क्या नाम है आपका मैं डॉक्टर पद्मात रिपाथी एसोसेट प्रोफसर के की डीसी कॉलिज वित मंत्री जी द्वारा जो आज बजट प्रस्तुत किया गया है हम सब के लिए एक गौरब का छड़ है क्योंकि महला ने बजट पेश किया है वित मंत्री हमारी महला है दूसरी बात यह है कि महल काजी महलाओं के लिए बहुत बड़ी समस्या अपन्द हो गयी लेकिन इसबजट के माध्यम से पूरा-पूरा प्रयास मरी महला वित मंत्री जी ने किया है कि ऐसी कामकाजी महलाओं के उन्नती अउत्थान के लिए इस बजट में प्रावधान किया है जैसे कि उनको सरकार उनकी सुरक्षा के प्रतिवी संजीद है। जिस तरह से घ्रिम्री को उन्हें एक खुशी की लहर जो देनी थी, वो खुशी की लहर उन्होंने इस तरह से दिये कि उन्होंने कस्टम हटा दिया गोल्ट पैसे की जादा से लोगों के अप्रोच में आ सके। दूसरा बात जो हो रही है, वो तो हम दिन पर दिन देखी रहे हैं कि महगाई बढ़ती जारी है। दूसरी फैक्टर्स में उन्होंने बहुत सारी अपॉर्चुनिटी दी हैं जिसके लोग अप्री इंकम कर सकते हैं आएके स्रोज खुले हैं। सीम योगिया दित्यनात ने बड़ा एलान किया अचल भूजल योजना अब पूरे प्रदेश में लागू की जाएगी। अब तक योजना राजी के दस जिलो में लागू है। योजना के तहत पानी बचाने पार जोड दिया जाएगा। योजना के तहत जल संचय और प्रबंधर के कारिया तै होंगे। तो जेक जैम तालाव छोटी छोटी बंधियों का निर्मान शुरू किया जाएगा। तो इस योजना के तहत तमाम घरों तक जल की ये योजना जो शुरू की जा रही है जल पहुचाने का काम तमाम घरों तक किया जाएगा। तो वहीं लखनों में यूपी के किसानों को योगी सरकार का बड़ा तौफा मिला है किसानों को रहत देने के लिए योगी सरकार की एक और पहल देखने को मिली पीम किसान सम्मान निधी योजना से वंचित किसानों को ले करके ये पहल के शुरुआत सी यूगिया दितेनाते की है प्रदेश के सभी जिलों में आज से तीन दिवस्या समधान दिवस के तौर पर मनाया जाएगा और इसी का आयोजन सी यूगिया दितेनात करवा रहे हैं योजना से बंचित किसान अपना आधार नमबर और नाम करा सकेंगे दुरूश तो आधार सत्यापन की अनिवार्यता के चलते कई किसान अभी भी बंचित हैं वहीं लखनाओ में उड़्जा मंतरी श्रीकान शर्मा और पावर कॉपरेशन चेर्मैन में बढ़ी है तलकी तो चेर्मैन अर्विंद कुमार की कारे शैलिक से खपा मंतरी नजर आ रहे हैं सोशल मीडिया पर लगतारूप के कलाव सवाल भी उठाय जा रहे हैं मनमुटाव सारवजने खोने से रोज मर्रा के काम काश पर असर भी देखने को मिल रहा है स्मार्ट मीटर में गरपड़ियों, बिलिंग, एजन्सियों की मनमानी सहित कई ऐसे मुद्धे पताय जा रहे हैं जिस पर मंतरी के पत्र का अब तक कोई जवाब नहीं मिला है